नमस्कार दोस्तों, मैं Ranjit Kumar Study4Goals पर आप सबों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, खोरठा भाषा व्याकरण का यह क्लास 9 है और अगर आप JSSC CGL या फिर JSSC विशिष्ट योग्यता या नगर पालिका सेवा संवर्ग परीक्षा को देखेंगे तो उसमें जो पेपर 2 पढ़ना है उसमें 9 ही टॉपिक आपको पढ़ने हैं। और वे कौन-कौन से टॉपिक हैं तो संज्ञा है, सर्वनाम है, लिंग है, वचन है, काल है, कारक है, समास है और उपसर्ग है। तो उस हिसाब से यह आखिरी क्लास है और आगे भी खोरठा के क्लासेस आते रहेंगे, लेकिन अगर आप इन एग्ज़ाम्स की तैयारी में लगे हैं तो आप कोशिश करना चाहिए कि इन्हीं टॉपिक को बार बार पढ़ा जाए, क्योंकि आप प्रीवियस ट्रेंड देखेंगे, मतलब विगत वर्ष के प्रश्नों को देखेंगे खोरठा का, तो जितना सिलेबस था उतना में से ही पूछा गया है। ठीक है, क्लासेस में आगे प्रत्यय हो गया या फिर खोरठा के जितने भी टॉपिक हैं, ग्रामर के टॉपिक कंटिन्यू रहेंगे, लेकिन मैं अभी जो 3 एग्ज़ाम्स को मेंशन किया हूँ वहाँ पे यही क्लासेस ही आपको लेने हैं। ठीक है, तो चलिए हम आगे आज का जो उपसर्ग है बहुत ही इजी टॉपिक है। आप, मुझे नहीं लगता कि कोई बंद, कोई बंदा अगर इसे एक बार पढ़ ले तो उसके यहाँ से मार्क्स कटेंगे, कोई चांस ही नहीं कटने का, क्योंकि गिने चुने खोरठा में क्या है, उपसर्ग हैं और उनसे बनने वाले शब्द हैं। और अगर प्रीवियस ईयर में देखेंगे तो इनमें भी कई बार रिपीट किया जाता है प्रश्नों को। तो काफ़ी ईजी टॉपिक है, आप इसे सरसरी नज़र से देख लीजिए। 10 मिनट का वीडियो होगा, उतना में ही आप एक खास टॉपिक क्लियर कर लेंगे। और जो ग्रामर का पोर्शन है वहाँ से आप फुल मार्क्स आसानी, आसानी से उठा सकते हैं। हिंदी और खोरठा का यही तो खासियत है कि आप अगर ग्रामर सेक्शन को देखेंगे तो वहाँ से एक, एक भी मार्क्स नहीं कटता। एक दो अगर मिस्टेक से कट गए तो कट गए, नहीं तो जनरली मार्क्स यहाँ से नहीं कटते हैं। तो ये अच्छा मतलब सेक्शन है आपको मार्क्स स्कोर करने का। चलिए आते हैं उपसर्ग को। तो सबसे पहले जानिए उपसर्ग को, खोरठा में उपसर्ग को इस तरह लिखा जाता है, इसे अगाड़ी भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये किसी शब्द के आगे लगता है इसलिए इसे अगाड़ी कहते हैं। और हिंदी में उपसर्ग इस तरह से और अंग्रेजी में प्रीफिक्स कहते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं जनरली बता देता हूँ कि उपसर्ग है क्या। इस शब्द के पहले लगकर जो उस शब्द का अर्थ बदल दे उसे क्या कहते हैं, उपसर्ग कहते हैं। चलिए इसे समझिए। कोनो मूल शब्द के आगू लाइक के उस शब्द के रूप और अर्थ बदले वाला आखर यानी अक्षर चाहे शब्द के उपसर्ग कहल जाए। तो जो अक्षर भी हो सकता है और शब्द भी हो सकता है। उपसर्ग जो है वो अक्षर भी हो सकता है, शब्द भी हो सकता है। शब्द रचनाएं उपसर्ग कर जोरगर यानी बड़ा योगदान है, क्योंकि उपसर्ग जोड़कर जो शब्द है उसका जो संख्या है उसको बहुत आसानी से बढ़ाया गया है और शब्दों का भंडार भी बढ़ा है। तो इसलिए इसके, इसका क्या है, जोरगर योगदान है शब्दों के निर्माण में। उपसर्गों के प्रयोग से शब्दों को ती-, शब्दों में 3 प्रकार के परिवर्तन होते हैं। ठीक है, पहला शब्द का अर्थ बदल जाता है, तो किसमें, नेगेटिव वे में। दूसरा शब्द का अर्थ बदल जाता है पॉजिटिव वे में, और तीसरा कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जैसे देखिए कर्म एक पॉजिटिव वर्ड है, कर्म है, कर्म है, और उसमें कु लग गया तो क्या हो जाता है, कुकर्म हो गया, या नेगेटिव सेंस में इसका अर्थ बदल गया। पंच पांच है और सर लग गया तो सरपंच हो गया।
पुत्र में अगर सु लगा दे तो सुपुत्र हो जाएगा। तो इस तरह से क्या हो रहा है, उसका अर्थ पॉजिटिव वे में बदल जा रहा है, कोई खास प्रभाव नहीं पड़ता है। जैसे खंड में अगर हम प्र जोड़ दें तो प्रखंड, यह भी खंड भी एक भाग होता है, हिस्सा होता है, प्रखंड भी क्या है, किसी मतलब शहर का एक भाग है। तो इस तरह से कोई खास परिवर्तन इसमें नहीं आया। तो कुछ और विशेष उपसर्ग में बताने को है नहीं, अब डायरेक्ट आप उपसर्ग को देखिए और उससे क्या-क्या मतलब एग्जाम्पल बन सकते हैं वो देखिए, क्योंकि यहीं से प्रश्न पूछे जाएंगे। जनरली मैं जो ए के झा सर की पुस्तक है खोरठा व्याकरण का, खोरठा सादानिक व्याकरण, और वासुदेव महतो सर का जो खोरठा व्याकरण है, इन दोनों का, ये इन दोनों से मैं चीज़ों को उठाने का प्रयास किया हूँ, क्योंकि बहुत पॉसिबिलिटी कि यहीं से प्रश्न बचेंगे, क्योंकि दोनों ही थोड़े ऑथेंटिक पुस्तक हैं और खोरठा के खास व्यक्तित्व के द्वारा लिखा गया, तो यहाँ से प्रश्न बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। साथ ही वीडियो के लास्ट में हम विगत वर्ष में पूछे गए प्रश्नों को देखेंगे और क्या-क्या संभावित प्रश्न है वह भी देखेंगे। तो पहला जो उपसर्ग है वह है पर। पर का सेंस क्या है, पराया। तो पर हाथ, दूसरे का हाथ, पर जायद, पर गोत्री, पर परी या पर जरू। जरू मतलब पत्नी, दूसरी की पत्नी, इस तरह के सेंस में इसका यूज होता है, ठीक है। दूसरा है तर मतलब नीचे, तर हाथ, ठीक है। पैत मतलब प्रति, मतलब पैत बछर मतलब प्रत्येक वर्ष, पैत घर मतलब सभी के घर में, प्रत्येक घर में, ठीक है। चौथा है नी, जिसका सेंस क्या है, नहीं में। तो निडर, निकम्मा, निचोत, निखौतिया मतलब कम खाने वाला, ठीक है। निगोड़ी मतलब कुलच्छन वाली, जो गांव वगैरह में रह के आए वो इस तरह का गाली गलौज सुनने को मिल जाएगा आपको, तो वहाँ से ध्यान रखिए, एक दो मार्क्स वहाँ से भी, मतलब नेगेटिव चीज़ में भी पॉजिटिव चीज़ों को गेन किया जा सकता है। निमोहिया कम बोलने वाली, ठीक है। अ मतलब निषेध के सेंस में, जरूरी नहीं सारे, कुछ मैं इधर उधर से बाद में भी चीज़ों को मतलब जो उपसर्ग इंपॉर्टेंट लगे वो जोड़ा हूँ। तो फिलहाल आप देखिए कि मतलब पूछ दे अथा में उपसर्ग क्या है, तो अथ नहीं लिख देना है, अ है। तो यहाँ जानने, यहाँ पे देखने से आपको पता चलेगा, हाँ जब हम अ उपसर्ग देख रहे थे तो वहाँ पे अथा आया था, तो यहाँ पे उपसर्ग कौन है, अ है। आगे अचेत, अजगुत मतलब हैरान होने वाला ना, मतलब आश्चर्यजनक, ठीक है। अकारथ मतलब बेकार, असगरे मतलब अकेले, अखन अभी, अखर खैन खूंद खूंद कर कीचड़ बनाना, अखर खैन, ठीक है, ये भी ध्यान रखिए। आ निषेध मतलब आदेखलाहा, आजीवन, आगमन, आरक्षण। अन निषेध के सेंस में अनजान, अनपढ़, अनसाइल, अनबन, अनठेकायर, ठीक है। भैर मतलब पूरा, मतलब भैर पेट, भैर मुंह। बे मतलब रहित, बेईमान, बेकार, मतलब बे रहित का मतलब मान, जिसके पास ईमान ना हो, बेईमान, ठीक है। बेकार, बेजान, बेचारा, बेगैत, बेजूत, बिना सहूलियत का, बेजूत मतलब बिना सहूलियत का। बेलूर मतलब काम करने नहीं आना, ठीक है। बिन मतलब रहित के सेंस में बिन बिहाइल, बिन नहाइल मतलब जिसका ब्याह ना हो और जो नहाया ना हो, ठीक है। हेठ मतलब नीचे, हेठ टोला, हेठ नदी, ठीक है। अध मतलब आधा, अध कपारी मतलब समझते हैं, बोलते हैं एकदम अध कपारी हो क्या, वो जो थोड़ा सही से पेश नहीं आता उसे, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए, अधजल, अधपाकल, अधजल गगरी छलकत जाए, अध खेचरा अधूरे के सेंस में, अधमरा, अधकचरा, आधा अधूरा, ठीक है। बद मतलब बदमाश, बदमा, बदनाम, बद प्रत्यय से बदमाश और बदनाम। जब बदनाम पूछे, इसमें पूछे कि सर क्या है, तो बद है, ठीक है। नाम और बद मिल के बदनाम बना। हर, हर दिन, रोज, हर पल, हर घर, हर गड़ी, हर गढ़ी मतलब गीला मिट्टी वाला खेत, हर नट मजबूत, पर से क्या बना, परलोक, परोपकार, रहित, पर रहित, मतलब वो लोक में जुड़ गया पर तो पर, परलोक बन गया। जनरली क्या होता है, जो पहले से अर्थ रहता है उसको बदल, अभी मैं बताया था तीन, वो ध्यान रखिए, बार बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है। देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ए के झा सर के जो पुस्तक है वहाँ से ये मैं लिया हूँ और ये इंपॉर्टेंट है, ये यहाँ से बन सकता है और ये टफ भी है थोड़ा सा। अड़गाड़ी मतलब आगे से उठाना, ठीक है, तो अड़गाड़ी में पूछ दे उपसर्ग क्या है तो अड़ है, ठीक है। अड़ल मतलब बने रहना, अड़बेरिया मतलब शाम और दोपहर के बीच का समय को क्या कहते हैं, अड़बेरिया। अड़सा चावल का बना हुआ व्यंजन, मुझे तो पर्सनली बड़ा अच्छा लगता है, मैं बचपन में दादी वगैरह बनाती थी, मैं खाता था। तो अड़सा ये भी ध्यान रखिए, इसमें क्या है, प्रत्यय क्या है, अड़ है, ठीक है। चलिए उपसर्ग देखते हैं, पंद्रहवां क्या है, अधि। यह भी देखिए मैं लिख दिया हूँ जो इंपॉर्टेंट है। अधियाइल मतलब खोलना, नहीं चावल अधियाता है उससे याद रखिए, ठीक है, अधियाइल। अधि अवरी मतलब आधा हिस्सा, अधिया मतलब आधा हिस्सा। अन यह भी इंपॉर्टेंट है, अनगूत अधिक सुबह, अनठेरी अंदाजी मतलब अंदाजी, उन अन का मतलब दूसरे का। सत्रहवां है अर, अर मतलब अरवा, अरवा चावल समझते हैं ना, जिसको मतलब उबाला नहीं जाता है उसको, बिना उबाला धान से बना चावल, अरवा रूसना ना। अझुराइल मतलब उलझा हुआ, अरखन मतलब भूसा, ठीक है। कठ मतलब कठ चीरवा, लकड़ी चीरने वाला, कठ खोटकी मतलब लकड़ी को नोचने वाला, कठाई मतलब एक काठ या चालीस सेर या कठुआ। कू से समझिए कुधी मतलब ढेर, मतलब कुचराहा, जलनखोर, मतलब अगर कुचराहा लिखा हुआ पूछ दे आपको क्या है इसमें उपसर्ग, तो आपको याद रखना कु है, कुछ नहीं कर देना, कुछ चौराहा ऐसा नहीं करना है। तो ये सब माइनर मिस्टेक से बचने के लिए मैं ये बता दे रहा हूँ। बाकी आप सेट वगैरह लगाइएगा तो बार बार चीज़ें रिपीट होगा तो आप इजीली आंसर कर पाएंगे, मुझे नहीं लगता यहाँ से कोई क्वेश्चन गलत होगा। कुछ टाहा और ऑब्जेक्टिव का एक और गुडनेस है कि देख के भी चीज़ें समझ में आ जाता है, बशर्ते आपको प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है। तो कुष्टाहा मतलब बदमाश, कुकुर मतलब कुत्ता, कुर्चा मतलब झगड़ालू, ठीक है। बी है बिसराइन मतलब गंध, बिसराहा भूलने वाला, बिसाइन जहरीला, ठीक है। मुड़ है तो मुड़रा, सिर का बाल मुड़वाने वाला, मुड़गड़ी मतलब शमशान, मुड़मोरन, मुड़मरवा मतलब जान से मारने वाला। हड़, हाड़ नहीं हड़, हड़ हड़ल करा या हड़का, तो यहाँ पे ये जब वर्ड आई तो इसमें हड़ क्या है, उपसर्ग है। गर मतलब गरजुइत, ठीक ढंग से नहीं, गर गत मतलब दुर्भाग्य, गरगर मतलब उबलने की आवाज़, गरसड़ मतलब मोटा मोटी। याद रखिए ये सब थोड़े कॉम्प्लिकेटेड हैं, तो ध्यान रखना है, ठीक है। गोड़ मतलब गोड़ धरवा, पैर पकड़ने वाला, गोड़ लंघा, पैर से लांघना, ठीक है। 25वां है गढ़ मतलब गड़गड़िया, खिलौना, गढ़पतरा मतलब बिना नाप तौल का, गढ़ धक्का मतलब क्या होगा, जोर से धक्का देना, ठीक है। बीर उपसर्ग से क्या शब्द बन सकता है, तो बीर बीरा, ठीक है। घर से घर घुसरी, घर में रहने वाली, घर जमाई मतलब जो पत्नी के घर में जो लड़का रहता है तो वह घर जमाई कहलाता है। घर मोड़ी, घर के आगे का भाग, घर मोड़ी घर के आगे का भाग। घर करना मतलब घर का सामान। जाओ मतलब जाओ जिंदगी, याद रखिए ये पूछा है शायद एक बार, तो जाओ यहाँ पे क्या है, प्रत्यय है, ठीक है। खप मतलब खूब, मतलब खूबसूरत, मतलब खूबसूरत, ठीक है। खप यहाँ पे क्या है, उपसर्ग है। ली लीलज, यह भी शायद पूछा है, तब ध्यान रखिए, ठीक है। लीलज में क्या है, ली है उपसर्ग। उस, अब देखते हैं फ्रेंड्स कि ये तो लगभग मोटा मोटी मैं हर जगह से प्रीवियस ईयर से ओवरऑल जोड़ के कंपाइल कर दिया हूँ, लेकिन फिर भी कुछ छूटेंगे तो मैं उसे प्रैक्टिस शीट वगैरह में ऐड करते जाऊँगा ताकि आपका कुछ भी छूटे नहीं। चलिए अब हम देखते हैं ऊपर उपसर्ग से बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी होंगे, ठीक है। उपसर्ग कर प्रयोग शब्द कहाँ करल जाए, तो सब ये पूछा है राजस्व कर्मचारी 2017 में और आईआरबी 2017। मतलब देखिए इतने कम क्वेश्चन है कि रिपीट करना पड़ता है कि 2017 में ही दो बार अलग अलग एग्जाम में ये रिपीट हुआ है। तो उपसर्ग कर प्रयोग शब्द कहाँ करल जाए, तो शब्द के आगू ना, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। बहुत आसान है। इसी तरह ग्रामर के क्वेश्चन इसी तरह पूछे जाते हैं, चाहे हिंदी हो, चाहे वो खोरठा हो, चाहे Nagpuri हो, चाहे कोई भी रीजनल पेपर हो। आप अगर, चूँकि बहुत सारे क्वेश्चन हैं ही नहीं, और एग्जाम मुझे लगता है एग्जाम सेट करने वाला भी इतना मेहनत नहीं करना चाहता कि मतलब हमको जान के क्वेश्चन इतना टफ बना देना कि बच्चे बना ही ना पाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो हाईलाइटेड क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। नी उपसर्ग के प्रयोग से बनल खोरठा शब्द लागे। देखने में ये क्वेश्चन आसान लगता है लेकिन थोड़ा सा टफ हो जाता है, क्योंकि एक टाइप के यहाँ पे ऑप्शंस दिखते हैं। यह भी जो है पंचायत सचिव के एग्जाम में पूछा है, ठीक है, पंचायत सचिव एग्जाम में यह पूछा गया है। निफिकिर है ऑप्शन, निबोड़ा है और निकानी है, निर्माण है। तो इसका सही हो जाएगा फिकिर में नी जुड़ा तो क्या हो गया, निफिकिर हो गया, ठीक है। यह राजस्व कर्मचारी 2017 में भी पूछा गया है, ठीक है। दो एग्जाम में देखिए ये भी क्वेश्चन दो एग्जाम में पूछा गया। आप उपसर्ग से बनल खोरठा शब्द है, राजस्व कर्मचारी 2017 में पूछा है। तो आपका, आपन, आपा, देखो आपका तो नहीं होगा क्योंकि आप और का, का तो खुद ही एक वर्ड नहीं है, ठीक है, और प्रत्यय का तो हम बात कर नहीं रहे हैं, यहाँ पे उपसर्ग का बात कर रहे हैं। तो सुखी में आप जुड़ा तो क्या हो गया, आप सुखी, तो इसका सही आंसर सही हो जाएगा। जे शब्द के पहिल जोड़ल जाए तकरा कहल जाए, तो वही क्वेश्चन हो गया ना, उसी को घुमा दिया, मतलब एक क्वेश्चन तीन जगह हो गया कि संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक 2000 मतलब पीजीटी 2016 में या नहीं टीजीटी 2016 में पूछा गया, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो उपसर्ग, ऑप्शन ए, ठीक है। पर खौखा शब्द कौन उपसर्ग लागल है, तो पर खौखा में क्या लगा हुआ है, पर लगा हुआ है ऊपर, तो ये मैं बता रखा हूँ, ठीक है।
एकर मैदे खोरठा आपन उपसर्ग हके। तो इसमें पूछ रहा है कि खोरठा का अपना उपसर्ग कौन है, मतलब जो खोरठा का ही है। अप तो हिंदी में देखने को मिल जाता है, नी भी मिल जाता है, बे भी मिल जाता है, तो कौन नहीं मिलता है? तो अड़। तो आपन मौलिक उपसर्ग कौन कौन है? अड़ है, गध अ है, जाऊ है। तो ये ध्यान रखिए केवल कि अगर कुछ ऐसा दिख जाए, ऐसा क्वेश्चन दिख जाए तो उसे भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। सातवां है शब्दिक आगू लाइक के मूल शब्दिक अर्थ बदल दिए वाला के की कहल जाए। तो शब्दिक आगू लग के फिर वही क्वेश्चन है, उपसर्ग है, ठीक है। केकर में उपसर्ग नखे, आपको बताना है कि किसमें उपसर्ग नहीं है। यह भी क्वेश्चन देखने में आसान लगता है, लेकिन जब आपको चूज करना हो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। पूछ रहा है किसमें उपसर्ग नखे, क्वेश्चन पे भी ध्यान रखना है कि नहीं पूछ रहा है या है पूछ रहा है, ये ध्यान रखना है। तो नीडर, डर में नी जोड़े तो नीडर बन गया, पूत में निपूत जोड़े तो निपूत बन गया, और ये निचूत हो गया, और इसी तरह यहाँ नींद हो गया। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, नींद, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आप देख के ही पता चल रहा है कि यहाँ पे नी उपसर्ग के रूप में यूज नहीं हुआ, क्योंकि आगे जो शब्द दिए है जो कोई नंद आधा कोई शब्द नहीं दिख रहा है, ठीक है। क्योंकि इसका डेफिनेशन है कि किसी शब्द में लग के उसका मतलब अर्थ बदल दे तो वो क्या कहलाता है? उपसर्ग कहलाता है। नौवां है अध कचरा या अध खेचरा शब्दे अध की हक है, तो ऑब्वियसली यह क्या है? उपसर्ग है। पैत उपसर्ग एक समानार्थी उपसर्ग छांटा, मतलब जो पैत है उसका समानार्थी कौन है? पैत मतलब क्या होता है? प्रतीक होता है, मतलब इसका सही अर्थ क्या हो जाएगा? तो हर हो जाएगा, ठीक है। तो ये 10 क्वेश्चन थे, थोड़ा सा यहाँ कम क्वेश्चन शामिल किया गया, लेकिन आप अगर और क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप जो हमारा Study4Goals ऐप भी है, ये आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कंप्लीट वीडियो लेक्चर मिल जाएंगे, कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे, टॉपिक वाइज सेक्शनल टेस्ट मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और फुल लेंथ टेस्ट वगैरह भी मिल जाएगा, और आप ईजिली यहाँ पे जाके चीज़ों को एक्सेस कर सकते हैं। वीडियो लेक्चर आपको लगभग सारे YouTube पे फ्री हैं। आप स्पेशली प्रैक्टिस करना चाहते हैं तब Study4Goals आपके लिए ऐप जो है कारगर है, वहाँ पे जाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। और मेरा पर्सनल मतलब एक्सपीरियंस है कि बिना प्रैक्टिस का तो कोई एग्ज़ाम नहीं निकलता है, आपको प्रैक्टिस करना ही होगा। मतलब जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे चीज़ें आपके ध्यान में उतना ज़्यादा अच्छे से सेट रहेगा। तो उपसर्ग से बनने वाले अन्य प्रति महत्वपूर्ण प्रश्नों के अभ्यास हेतु आप ऐप डाउनलोड कीजिए, और किसी प्रकार का क्वेरी है तो ये हमारा ऑफिशियल नंबर है, इससे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम पे क्विजेस वगैरह होते रहता है Study4Goals पे, चाहे वो झारखंड जीके का हो, जनरल साइंस का हो, कंप्यूटर का हो या खोरठा का क्विज हो, आप वहाँ पे Study4Goals ऐप विजिट करके क्विज लगा सकते हैं। इसके अलावा आपकी तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए हम लोग चाहते नहीं कि आपका थोड़ा भी प्रैक्टिस छूट जाए, तो झारखंड सचिवालय 2022, इसके अलावा इसमें विशिष्ट योग्यता जुड़ जाएगा और नगर पालिका सेवा संवर्ग जुड़ जाएगा, क्योंकि दोनों का मतलब नगर पालिका प्रतियोगिता परीक्षा जुड़ जाएगा, क्योंकि इन सब का जो सिलेबस है खोरठा का सेम है। तो पेपर 2 के लिए अगर आप 50 फुल लेंथ टेस्ट है, जो कि बहुत है, इनफ है, बहुत ऐसा होता है पचास फुल लेंथ टेस्ट बनाने में कि क्वेश्चन रिपीट करने पड़ जाते हैं, क्योंकि पचास फुल लेंथ टेस्ट पाँच हज़ार क्वेश्चन बहुत है। और ये one nine nine one four nine इस तरह से मिनिमम प्राइस पे आपको अवेलेबल है, तो आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। और Study4Goals को एज ए सहयोग भी आप इन कोर्सेज से जुड़िए ताकि Study4Goals बना रहे और मिनिमम प्राइस पे आपको कंटेंट उपलब्ध होता रहे, ठीक है। और इसके अलावा इसको इस इस कोर्स में टॉपिक वाइज सेक्शनल टेस्ट भी हैं, मतलब एक सौ दो सौ प्लस सेक्शनल टेस्ट हैं इन फुल लेंथ टेस्ट के अलावे। साथ ही आठ से दस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर मतलब जो ओरिजिनल पेपर है वो है। तो ओवरऑल अब देखेंगे तो यहाँ पे लगभग नाइन थाउजेंड तीन थाउजेंड के अराउंड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जो कि विशेषज्ञों के द्वारा ही संकलित किया जाता है। मैं करता हूँ या फिर जो ऑलरेडी एग्जाम में सेलेक्टेड बंदे हैं उनका सहयोग लेकर चीज़ों को तैयार किया जाता है। तो ये तो मैं बता रखा हूँ कि आप थोड़ा Study4Goals ऐप डाउनलोड कीजिए और बाकी ठीक है, बाकी पढ़ाई करते रहिए। थोड़ा सा झारखंड में देर है पर अंधेर नहीं है। आप अगर सेंट्रल गवर्नमेंट में देखेंगे, आप एग्जांपल SSC CGL को देख लीजिए। SSC CGL एक वैकेंसी को कंप्लीट कराने में SSC CGL बहुत मतलब दो से तीन साल ले लेती है, मतलब आपको ज्वाइनिंग देते देते। लेकिन जब JSSC का भी अब आप ये मत बोलिए कि 2016 से नहीं आया, अभी वर्तमान में जब से नियम वगैरह बने उस समय से देखिए तो अगर आप देखेंगे एक ऐसा होगा कि JSSC का अचानक ये अभी थोड़ा सा फैसला वगैरह कोर्ट में जो निर्णय सुरक्षित है वह आ जाता है, उसके बाद हो सकता है दस दिन या पंद्रह दिन फॉर्म वगैरह भरने का समय दिया जाएगा। उसके बाद मुझे नहीं लगता है कि ज़्यादा दिन लगेगा, तीन से चार महीने में मतलब JSSC जैसा वैकेंसी पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। हम लोग के टाइम झारखंड SI में ऐसा हो रहा था कि फॉर्म आज आज मतलब बीस तक भराया है तो इक्कीस से एडमिट कार्ड निकलना शुरू हो गया। तो कुछ ऐसा झारखंड में भी देखने को मिलेगा, तो अचानक आपको पढ़ने का समय नहीं मिलेगा। तो अभी जितना समय मिल रहा है पढ़िए, और ऐसे भी फालतू में टाइम पास करने से अच्छा है कि पढ़ें, थोड़ा ज्ञान, अपना ज्ञान भी बढ़ रहा है और थोड़ा अपनी जो जॉब के प्रति कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है। तो पढ़िए, मतलब मतलब नकारात्मक चीज़ों से दूर रहना है, करंट लाइफ को एंजॉय करते हुए पढ़ाई भी जारी रखना है, वो भी पार्ट ऑफ लाइफ है, ठीक है। बाकी किसी तरह का क्वेरी है क्वेरी है आप Study4Goals को कांटेक्ट कीजिए। कोई डाउट है आप कमेंट बॉक्स में भी टेक्स्ट कीजिए, और अगर हमारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिए और अपने व्हाट्सएप स्टेटस भी लगा सकते हैं ताकि और भी जो झारखंड के बंदे हैं वो जुड़ें। वैसे बंदे जो पैसे के अभाव में भी नहीं पढ़ पाते हैं उनके लिए भी Study4Goals एक अच्छा साधन है पढ़ने के लिए, ठीक है। तो friends, all the best for your upcoming exams and for your preparation. जय हिंद, जय झारखंड एंड जोहार।